दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, बिहार में सुधा दूध के दाम बढ़े, पनीर, पेड़ा और गुलाब जामुन भी हुआ महंगा, 11 नवंबर से लागू होगी नई दरें। जी हाँ, राज्य में सुधा ब्रांड का दूध 11 नवंबर से प्रति लीटर तीन रुपये महंगा हो जाएगा, अर्थात छियालीस रुपये प्रति लीटर का दूध 11 नवंबर से उनचास रुपये तो तियालीस रुपये का दूध छियालीस रुपये में मिलेगा। वहीं आधा लीटर के पैकेट अब दो रुपये की वृद्धि हो गई है। इसी प्रकार पनीर के 200 ग्राम के पैकेट पर पाँच रुपये की बढ़ोतरी की गई है। इसके अलावा पेड़ा और गुलाब जामुन के दाम भी बढ़ा दिए गए हैं। हालांकि दही और घी के दाम नहीं बढ़ाए जा रहे हैं। Bihar state milk cooperative federation limited की ओर से मंगलवार को बढ़े की घोषणा कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, रामविलास पासवान को मरणोपरांत पद्म भूषण सम्मान, बेटे चिराग ने लिया अवार्ड। जी हाँ, इस साल देश के 119 हस्तियों को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। लोक जनशक्ति पार्टी के संस्थापक और दिवंगत नेता रामविलास पासवान को पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि रामविलास पासवान को मरणोपरांत यह सम्मान दिया गया है। स्वर्गीय रामविलास पासवान के बेटे चिराग पासवान ने यह सम्मान ग्रहण किया है। कोरोना काल के बाद इस साल 2021 में पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया है। राष्ट्रपति भवन में कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जहां राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों से ये पुरस्कार दिए जा रहे हैं, जहां सभी सम्मानित किए गए हैं। बता दें कि पिछले साल 2020 में कोरोना संक्रमण के कारण इस कार्यक्रम का आयोजन नहीं किया जा सका था। केंद्र सरकार की ओर से पद्म भूषण सम्मान के लिए जारी सूची के अनुसार इस बार बिहार के पांच लोगों को पुरस्कार के लिए नामित किया गया है, जिनमें दिवंगत रामविलास पासवान को पद्म भूषण के अलावा स्वर्गीय मृदुला सिन्हा समेत चार लोगों को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। पद्मश्री सम्मान पाने वाले बिहारियों में चिकित्सक डॉक्टर दिलीप कुमार सिंह, मधुबनी पेंटिंग के कलाकार दुलारी देवी और कलाकार रामचंद्र मांझी शामिल है। बड़ी खबर, बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए बड़ी खबर, पंद्रह फीसदी वृद्धि के साथ मिलेगा वेतन, कई महीने का एरियर भी मिलेगा। जी हाँ, बिहार के साढ़े तीन लाख से ज्यादा नियोजित शिक्षकों के लिए बड़ी खबर है, उनके वेतन में पंद्रह प्रतिशत वृद्धि हो जाएगी। वैसे तो नीतीश सरकार ने तकरीबन सवा साल पहले ही वेतन बढ़ाने का फैसला लिया था, लेकिन अब इसे अमल में लाया जाएगा। शिक्षकों को कई महीने का एरियर भी मिलेगा। जिन शिक्षकों को वेतन वृद्धि का लाभ मिलेगा उनमें प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के पंचायती राज एवं नगर निकाय को शिक्षक और पुस्तकालय अध्यक्ष भी शामिल है।
बड़ी खबर, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली समेत इन राज्यों में छठ पर छुट्टी का ऐलान। जी हाँ, छठ महापर्व पर कई राज्यों की सरकारों ने सार्वजनिक अवकाश की घोषणा कर दी है। बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, झारखंड और उत्तराखंड की सरकारों ने अपने यहाँ छठ के अवसर पर छुट्टी का ऐलान कर दिया है। 8 अक्टूबर से शुरू हुआ छठ महापर्व 10 नवंबर को अस्ताचलीन सूर्य को छठवर्ती अर्घ देंगे और 11 नवंबर को अगले सूर्य को अर्घ देने के साथ इसका समापन होगा। दिवाली के छह दिन बाद मनाया जाने वाला यह महापर्व चार दिन तक चलता है। छठवर्ती निर्जला व्रत रखती है। उगते सूर्य को अर्घ देने के बाद उनका व्रत पूरा हो जाता है। यही वजह है कि राज्य सरकारों ने 10 नवंबर को छुट्टी देने का ऐलान किया है। इसके अलावा आपको बता दें कि 10 नवंबर से 14 नवंबर तक बैंक भी बंद रहेंगे। अगली बड़ी खबर, इस बार छठ पर 10 मिनट पहले होगा सूर्योदय। 2020 में 20 नवंबर को छह बजकर ग्यारह मिनट पर हुए थे दर्शन, 11 नवंबर को 6 बजे होगा सूर्योदय। जी हाँ, इस बार छठ महापर्व पर सूर्योदय 2020 की अपेक्षा लगभग 10 मिनट पहले ही होगा और सूर्यास्त का समय 4 मिनट ज्यादा होगा। 2020 में छठ महापर्व 20 और 21 नवंबर को था। इस दौरान सूर्यास्त चार बजकर उनसठ मिनट में और सूर्योदय छह बजकर ग्यारह मिनट में हुआ था। मौसम विभाग के मुताबिक 8 नवंबर की अपेक्षा 10 और 11 नवंबर तक सूर्योदय और सूर्यास्त में 1 से 3 मिनट के परिवर्तन की संभावना है। इसकी वजह से 10 नवंबर को सूर्यास्त पाँच बजकर दो मिनट में और 11 नवंबर को सूर्योदय लगभग 6 बजे होने का अनुमान है। साथ ही आपको बता दें कि 10 नवंबर की शाम को पारा 24 से 28 डिग्री के बीच, जबकि 11 को 13 से 16 डिग्री के बीच होने के आसार है। इस दौरान कोहरा का प्रभाव भी देखा जा सकता है। हालांकि 48 घंटे के बाद हवा के रूप में परिवर्तन होगा, जिससे हवाएं पश्चिम से पूर्व की तरफ रुख करेगी और आसमान पर छाए रहेंगे। अगली बड़ी खबर, गंगा घाट पर छठ करने जा रहे हैं तो टीका है जरूरी, कोरोना गाइडलाइन तोड़ना भारी पड़ सकता है। जी हाँ, बिहार में कोरोना महामारी की रफ्तार जरूर थम चुकी है, लेकिन छठ महापर्व के मौके पर लापरवाही भारी पड़ सकती है। यही वजह है कि प्रशासन अब छठ घाट पर संक्रमण से बचाव के लिए लोगों को जागरूक करने में जुट गया है। प्रशासन ने यह निर्देश दिए हैं कि अगर आप छठ घाट पर पूजा करने या उसमें शामिल होने जा रहे हैं तो यह सुनिश्चित कर ले कि कोरोना की एक वैक्सीन आपको जरूर लग चुकी हो। छठ पर्व के दौरान घाटों पर होने वाले भीड़ के दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का पालन हो, इसके लिए पुलिस मुख्यालय ने सरकार की तरफ से जारी गाइडलाइन का हवाला देते हुए इसका पालन सुनिश्चित करने को कहा है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन के लिए मोबाइल टीम पहुंचेगी आपके द्वार, छठ के बाद चलेगा अभियान। जी हाँ, अगर 11 महीने बाद भी आपने कोरोना का टीका नहीं लिया है तो तैयारी कर लीजिए। अब आपको टीका देने स्वास्थ्य विभाग की मोबाइल टीम आपके घर जाने वाली है। यह टीम आपसे पूछेगी कि आपने टीकाकरण कराया है नहीं। आपके जवाब के आधार पर यह टीम आपको टीके की पहली या दूसरी डोज देगी। स्वास्थ्य विभाग ने टीकाकरण अभियान के अंतिम दौर में अब तक चूके हुए लोगों के लिए घर पर टीकाकरण की शुरुआत की है। छठ पूजा के बाद करीब साढ़े सात सौ मोबाइल टीमें प्रत्येक प्रखंड और इसके अंतर्गत आने वाले पंचायतों में घूमेंगे। मोटरसाइकिल पर भ्रमण करने वाले मोबाइल टीम पर दो वैक्सीनेटर होंगे। वे पंचायत के एक एक घर में जाकर घर में रहने वाले सदस्यों के टीकाकरण की जानकारी लेंगे। बड़ी खबर, बिहार में फिर शुरू होंगे मेले और महोत्सव, छठ महापर्व के बाद इन कार्यक्रमों से जमेगा रंग। जी हां, छठ के बाद राज्य में मेला महोत्सव को फिर से शुरू करने की तैयारी है। कोरोना संक्रमण के कारण लंबे समय से सांस्कृतिक महोत्सव व अन्य आयोजनों पर रोक लगी है। कोरोना संक्रमण कम होने के बाद अब कला सांस्कृतिक विभाग ने आयोजन को फिर से शुरू करने की दिशा में तैयारी शुरू कर दी है। इसकी शुरुआत छठ के तुरंत बाद फिल्म महोत्सव से होगी। राजधानी के बिहार संग्रहालय के सभागार में 13 और 14 नवंबर को फिल्म महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इसका उद्घाटन उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद करेंगे, जबकि अध्यक्षता विभागीय मंत्री डॉक्टर आलोक रंजन करेंगे। अगली बड़ी खबर, प्रसिद्ध सोनपुर मेले के आयोजन पर संशय बरकरार, लोग तैयार लेकिन प्रशासन बना मौन। जी हां, प्रसिद्ध सोनपुर मेले का आयोजन इस साल होगा या नहीं, इसको लेकर संशय बरकरार है। कोरोना महामारी के कारण बीते साल मेले का आयोजन नहीं हो सका था। वहीं इस साल लगातार दूसरी बार इस एशिया फेम हरिश्चंद्र सोनपुर मेला का लगने पर संशय बरकरार है। कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर लगने वाले मेला में अब मुश्किल से 10 दिन शेष बचे हैं, लेकिन प्रशासनिक स्तर पर ना कोई तैयारी, ना ही सरकारी स्तर पर इस मेले के आयोजन की घोषणा हुई है। वहीं इस मेले का आयोजन को लेकर स्थानीय लोग आक्रोशित है और इस साल हर हाल में मेले के आयोजन का संकल्प ले चुके हैं। बड़ी खबर, बिहार के किसानों के लिए अच्छी खबर, सरकार डेढ़ लाख कृषकों को देगी क्रेडिट कार्ड। जी हां, बिहार के सब्जी उत्पादक किसानों को सही लाभ मुहैया कराने के लिए अब तक वेजफेड की समितियों ने बत्तीस हजार चार सौ सत्तावन किसानों को जोड़े जा चुके हैं। सहकारिता विभाग की यह पहल सब्जी उत्पादक किसानों को रास आ रही है और राज्य में अब नए सब्जी उत्पादक किसान वेजफेड की समितियों से जुड़ने में रुचि भी दिखा रहे हैं। विभाग ने सदस्यता अभियान ऑनलाइन चला रखा है, इसके लिए एप्लीकेशन पर निःशुल्क आवेदन लिए जा रहे हैं। आपको बता दें कि सभी उत्पादक किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड का भी लाभ दिया जा रहा है। पच्चीस हजार से ज्यादा किसान लाभ भी उठा चुके हैं। डेढ़ लाख किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड का लाभ देने का लक्ष्य है। सब्जी उत्पादक की पूंजी की समस्या दूर करने के लिए राज्य के सहकारी बैंकों से लिंक किया जा रहा है। इसके अलावा सभी प्रखंडों में सब्जी मंडी भी बनाया जा रहा है।
बड़ी खबर, बाढ़ के कारण गन्ना फसल का हुआ नुकसान तो बिहार सरकार देगी क्षतिपूर्ति राशि, यहाँ करे रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, गन्ना उद्योग विभाग ने बाढ़ से नुकसान उठाने वाले किसानों को बतौर क्षतिपूर्ण अठारह हजार रुपये प्रति हेक्टेयर देने का निर्णय लिया है। इस संदर्भ में किसानों के पंजीयन की कवायद सोमवार से शुरू कर दी गई है। खुद किसानों को अपने क्षतिग्रस्त रकबे का फोटो और अपना बैंक अकाउंट भी अपने पंजीयन के साथ पोर्टल पर अपलोड करना है। आपको बता दें कि विभाग ने पंजीयन और मुआवजा वितरण में पारदर्शिता के लिए एक विशेष पोर्टल तैयार किया है। बड़ी खबर, बिहार में संविदा पर कार्यरत महिला कर्मियों को मिलेगा महीने में दो दिनों का विशेष अवकाश, अधिसूचना जारी। जहां राज्य सरकार ने सभी सरकारी विभागों में संविदा पर काम करने महिला कर्मियों को हर माह में दो दिनों का विशेष अवकाश देने की घोषणा की है। अभी तक यह सुविधा सिर्फ नियमित महिला कर्मियों को ही मिल रही थी, लेकिन अब नियोजित शिक्षकों को समेत अन्य स्थायी लेकिन अब नियोजित शिक्षकों समेत अन्य सभी अस्थायी महिला कर्मियों को भी यह सुविधा मिलेगी। बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। बिहार में 23 लाख गर्भवती व शिशुवती महिलाओं के टीकाकरण का होगा सर्वेक्षण। जी हाँ, बिहार में 23 लाख गर्भवती एवं शिशुवती महिलाओं के कोरोना टीकाकरण को लेकर सर्वेक्षण होगा। इस सर्वेक्षण में वैसी महिलाएं जो अनजाने भय या अज्ञातवश कोरोना टीकाकरण अभियान के तहत टीका नहीं ले सकी है, उनकी पहचान की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार राज्य में करीब 30 लाख महिलाएं प्रतिवर्ष गर्भधारण करती है और प्रसव के बाद अपने नवजात शिशु को दुग्धपान कराती है। Indian council of medical research के अनुसार गर्भवती एवं शिशुवती महिलाएं भी कोरोना टीका ले सकती है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने बताया कि कोरोना टीकाकरण के तहत सात करोड़ खुराकें दिए जाने के बाद अब वैसे सेक्टर जिनमें टीकाकरण कम हुआ है उसकी पहचान की जा रही है। इनमें गर्भवती एवं शिशुवती महिलाओं का सर्वेक्षण कर टीकाकरण करने का निर्णय लिया गया है। बड़ी खबर, नीतीश सरकार के मंत्री अब 30 लाख तक की लग्जरी गाड़ी की सवारी करेंगे, कैबिनेट की मुहर के बाद आदेश जारी। जी हाँ, नीतीश कैबिनेट के मंत्रियों की सुविधा में पहले से ज्यादा और इजाफा हो रहा है। बिहार सरकार के मंत्री अब 30 लाख रुपए तक की लग्जरी गाड़ी की सवारी कर पाएंगे। पहले बिहार सरकार के मंत्रियों को 25 लाख रुपए तक की गाड़ी खरीदने का प्रावधान था, लेकिन पिछले दिनों हुए कैबिनेट की बैठक में अब इसका दायरा बढ़ाया गया है। और अंत की बड़ी खबर, रोहित होंगे टी ट्वेंटी टीम के न्यू कप्तान, न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में भी कर सकते हैं कप्तानी, राहुल को मिलेगी उप कप्तानी। जी हाँ, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने न्यूजीलैंड के खिलाफ होने वाले टी ट्वेंटी के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया है।
तानी।
भारतीय टीम को अपने घर में 17 नवंबर से न्यूजीलैंड के साथ तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज और दो मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है। व्हाइट बॉल के उपकप्तान रोहित शर्मा न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज से भारतीय टी ट्वेंटी टीम के कमान संभालेंगे, क्योंकि नियमित कप्तान विराट कोहली को टी ट्वेंटी सीरीज से आराम दिया गया है। विराट ने पहले ही घोषणा कर दी थी कि वह ICC T twenty world cup 2021 के बाद भारतीय टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी छोड़ देंगे और इस टूर्नामेंट में भारत का अभियान समाप्त होने के बाद सोमवार को वह बतौर टी ट्वेंटी कप्तान आखिरी बार मैदान में दिखे। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि इस बार सोनपुर मेला का आयोजन होना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर।